हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। चलिए आज की अपडेट देखते हैं। अपडेट में सबसे पहले एक तो LOVELY INU, बहुत ज़्यादा सब लोग मेरे पीछे पड़ गए, सर इसके बारे में बताइए, कुछ तो बताइए, बहुत पंप कर रहा है, बहुत पंप कर रहा है और क्या नहीं है। वैसे मैं ऑलरेडी इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो पहले बना चुका हूँ, लेकिन फिर भी चलिए आज का थोड़ा सा देखते हैं क्या है। बाकी कुछ अमेरिका से दो एक खबरें हैं जो पॉजिटिव हैं। तो चलिए पहले तो मैं देखिए अमेरिका की अमेरिका की खबरें कवर करूंगा। अमेरिका में डॉज कॉइन को वहां की एक कैंसर संस्था है सी ए सी एस, इसने जो है डोनेशन के रूप में एक्सेप्ट किया है इसको, और बहुत अच्छी मात्रा में जो है इसके पास डोनेशन आ रहा है, वो भी डॉज कॉइन का। यानी डॉज कॉइन को एक तरह से वहां एक तरह से ये मान लीजिए पेमेंट सिस्टम में ही, तो डोनेशन में जब डॉज कॉइन गया है तो देखिए ये अच्छी बात है कि कहीं ना कहीं एक वेलफेयर के काम में जा रहा है, तो मे बी होगा ये कि ये ज़्यादा लोगों की पहुंच में जाएगा। तो देखा जाए बहुत अच्छी बात है कि साहब चलिए कम, कम से कम अपनी cryptocurrency में आ, कुछ वेलफेयर के काम भी ऐसे हो रहे हैं जो कहीं ना कहीं एक मानवता के लिए बहुत अच्छी बात है। दूसरा है अमेरिका में जो स्टेबल कॉइन के ऊपर एक कानून बनाया जा रहा है और वो रहेगा हूबहू जैसे अमेरिका में बैंकों के लिए है, यानी जो कानून बैंकों पे अप्लाई होता है उसी टाइप का कानून स्टेबल कॉइन्स के लिए है। अब होगा ये जो स्टेबल कॉइन्स हैं उसके बदले में देखिए कुछ ना कुछ वैसे होता है, या तो उनकी वैल्यू एक डॉलर के बराबर होती है या उनके रिजर्व में कहीं ना कहीं गोल्ड को रखा जाता है, और दोनों ही स्टेबल इसीलिए मजबूती रहती है। या तो आप उसको डॉलर से बराबर करो या उसके बदले में गोल्ड कहीं रिजर्व रखो, तो उसी के बिल्कुल यही सिस्टम जो है बैंकों में होता है। तो वैसा ही कानून अब स्टेबल कॉइन्स के लिए अपनी cryptocurrency के अमेरिका में बन रहा है। तो देखिए ये बहुत अच्छी बात है कि कम से कम ये टेरा लूना जैसी हरकतें दोबारा नहीं होंगी। भाई हम टेरा लूना में क्या कर रहे थे, उसमें यही तो है कि सब स्टेबल कॉइन के साथ पै गया वो, लेकिन उसका स्टेबल कॉइन भी चला गया और वो भी चला गया। तो अब ये जब कानून बन जाएगा तो ये ऐसी चीजें तो हंड्रेड परसेंट रुक जाएंगी। तो कुल मिलाकर ये बहुत अच्छी खबर है, कम से कम चलिए स्टेबल कॉइन से शुरुआत तो हो रही है, बाकी देखेंगे बाद में क्या होता है, लेकिन कहीं से देखिए स्टार्टिंग होनी चाहिए। तो ये स्टार्टिंग बहुत अच्छी है कि स्टेबल कॉइन्स के लिए अमेरिका ने ये कानून बनाना शुरू कर दिया है, और मैं भी बहुत जल्दी बन भी जाएगा क्योंकि मुझे लगता है कि उनकी ज़्यादातर चीज़ें इसमें कंप्लीट हो चुकी हैं। तो ये दो खबरें बहुत अच्छी थी जो मुझे लगा कि सबसे पहले आपको बतानी चाहिए। अब आते हैं LOVELY INU पे। तो LOVELY INU का देखिए ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूं, लेकिन फिर भी आज डिमांड ज़्यादा थी तो चलिए थोड़ा सा इसके बारे में आपको बताता हूं। देखिए साहब LOVELY INU, अब कहेंगे साहब इसमें क्या, कैसे, क्यों, तो मैं आपको बता दूं, मैंने आपको बहुत पहले अपना एक अपने बारे में ही वीडियो बनाया था कि जहां पर मैं थोड़े प्रैक्टिकल करता रहता हूं, जहां मैंने आपको ये भी बताया था कि मैं डेढ़ दो ढाई डॉलर के लेकर डाल देता हूं, मिल गया तो ठीक है, नहीं तो जयराम जी की गया तो जाने दो, वो टेंशन वाली बात नहीं। तो ऐसे ही LOVELY INU में भी मैंने दो करोड़ लवलू, LOVELY INU लेके बहुत पहले के डाल रखे हैं, कोई अभी के नहीं है, और मुझे लगता है शायद वो डेढ़ या दो डॉलर के ही रहे होंगे उस टाइम।
तब के लिए हुए हैं, वो भी हॉटबिट पे पड़े हुए हैं। मैं आपको स्क्रीनशॉट अपना दे रहा हूँ, आपको ये कंफर्म हो जाएगा कि हाँ मैंने इसमें ले रखा है, लेकिन आजकल के नहीं है। मैं आपको बहुत क्लियर बोलूँ, ये डेढ़ या दो डॉलर के थे और बहुत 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 पहले के हैं, अभी के नहीं है। तो वही मैंने कहा मैं प्रैक्टिकल करता रहता हूँ कि मिल गया तो ठीक है, नहीं मिला चला गया चला गया, तो टेंशन वाली बात नहीं। तो इसलिए मैं ये कहूँ कि इसमें अभी जो चल रहा है साहब ये 400% ऊपर के 500% ऊपर, तो ये हकीकत भी है। इसका जो प्राइस इंक्रीज हुआ है वो मैं आपको बताऊं, पिछले 24 घंटे में तो ये मान लीजिए ये 26% नीचे आया है। अभी करंट में जो प्राइस चल रहा है zero point six time zero two four की रेंज चल रही है, जिसमें चौबीस, चौबीस परसेंट ये नीचे आ गया है, छब्बीस परसेंट सॉरी ट्वेंटी फोर आवर में। लेकिन अगर सेवन डे में देखा जाए तो चार सौ अड़सठ परसेंट ऊपर गया। भाई पंप तो अच्छा मारा, चार सौ अड़सठ परसेंट बहुत होता है। और अगर हम तीस दिन का देखते हैं तो चार सौ छब्बीस परसेंट ऊपर है। तो एक महीने का जो इसने पंप मारा है वो तो बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है, लेकिन भाई किस किस को फायदा हुआ है वो आप देखिए। मुझे तो कोई फायदा <laughs> ऐसा कोई फायदा दिखा नहीं मेरा, तो मैं आपको स्क्रीनशॉट दे रहा हूं, आप देख लीजिए। दो वो मेरे ख्याल से डेढ़ दो डॉलर का शायद साढ़े चार या पाँच डॉलर हुआ है। तो देख लीजिए भाई आप लोगों को कितना क्या फायदा हुआ है। लेकिन मैं तो ये कहूँगा अगर प्रॉफिट हो तो भाई निकालते रहना, ज़्यादा लालच मत पालना, बहुत क्लियर। और रही बात इसकी कि मैं इसमें क्या invest करूंगा, बिल्कुल नहीं साहब, मैं तो नहीं करूंगा, बाकी आप, आपकी मर्जी, आप करना चाहें कर सकते हैं। दूसरा, इसमें केवल एक न्यूज है जो अभी ज़्यादा ट्रेंडिंग में है और इसीलिए ये ट्विटर पे ट्रेंडिंग में भी है, वो है इसकी 10 एक्सचेंज लिस्टिंग जो 30 जुलाई से शुरू होंगी और लास्ट एक्सचेंज लिस्टिंग इसकी 16 अगस्त की है। यानी और डे में इन्होंने एक एक्सचेंज लिस्टिंग इन्होंने रखी हुई है, यानी 10 एक्सचेंज लिस्टिंग है जो 30 जुलाई से लेकर 16 जुलाई तक ये पूरी कर देंगे। अब ये एक्सचेंज कौन कौन से हैं भाई, देखिए मैंने ज़्यादा कोशिश भी नहीं की, वैसे मैंने देखा था लेकिन मुझे कहीं इसकी लिस्ट नहीं मिली कि आखिर ये 10 एक्सचेंज कौन कौन से हैं। अगर किसी को पता हो तो प्लीज़ मुझे भी कमेंट करके बताइए कि ये 10 एक्सचेंज कौन कौन से हैं। मुझे कहीं ज़्यादा मिला नहीं और मैंने फिर देखिए बहुत ज़्यादा खोजा भी नहीं, कोशिश तो करी थी लेकिन ज़्यादा माथापच्ची नहीं की। तो अगर आप किसी को पता हो तो प्लीज़ मुझे बताइए कि ये 10 एक्सचेंज कौन कौन से हैं। अगर इनमें कोई अच्छे और बड़े एक्सचेंज हैं तो मैं भी देखिए प्राइस में इसका एक पंप तो आएगा, और ये बात कंफर्म है। अगर ये 10 एक्सचेंज लिस्टिंग बाकायदे में क्लियर है, होंगी, डाउटफुल नहीं है, और अगर ये एक्सचेंज थोड़े बहुत भी अच्छे हैं, रेप्यूटेड हैं, तो देखिए इसके प्राइस में सर्ज जरूर आएगा, 100% आएगा, ये तो मैं कहता हूं। लेकिन वो कितना आएगा वो डिपेंड करता है एक्सचेंज पर कि वो एक्सचेंज कौन कौन से हैं। ये अब आप देखिए, क्योंकि मुझे नहीं मिले, अगर आपको पता हो तो प्लीज मुझे भी कमेंट करके बताइए कि ये 10 एक्सचेंज आखिर हैं कौन से। तो इसमें अभी केवल यही एक न्यूज ऐसी है जिसकी वजह से ये ट्रेंडिंग में है। बाकी और ये कहो कि इसमें कुछ खास कुछ और ऐसा हो बताने लायक जो मैं आपको बताऊं तो मुझे तो ना पहले कभी मिला ना आज मुझे मिल रहा है। लेकिन जो अभी है देखिए, जो है फैक्ट वो भी आपको बता रहा हूं कि 10 एक्सचेंज लिस्टिंग इसकी जो न्यूज है वो ट्रेंडिंग में है और उसी की वजह से इसका प्राइस ऊपर जा रहा है।
अब अब आप देख लीजिए, क्यों एक चीज और बताऊं, जो प्राइस इसका जो सर्ज हुआ है उसमें 24 आवर में केवल 9 मिलियन का ही वॉल्यूम आया है। समस्या यहां भी है भाई साहब, जब आप इतना पंप कर रहे हैं प्राइस को तो वॉल्यूम भी आना चाहिए, वॉल्यूम नहीं आया उस हिसाब से, केवल 9 मिलियन का ही है। बिलियन का होता तो भी समझ में आता, मिलियन का ही है। तो 9 मिलियन का केवल 24 आवर में वॉल्यूम आना, और वो भी जब इतनी बड़ी, अगर यही चीज baby doge के साथ हो जाए या Bitgert के हो जाए तो भाई साहब प्राइस आसमान पे चला जाएगा। ये मैं बताता हूं, अगर baby doge में और Bitgert में अगर ये न्यूज आ जाए कि एक साथ 10 एक्सचेंजों की लिस्टिंग हो रही है तो भाई साहब प्राइस पकड़े पकड़े में, मैं कहता हूं, पकड़ने में नहीं आएगा। लेकिन इसमें केवल 24 आवर में 9 मिलियन का वॉल्यूम आया है। तो उस हिसाब से देखिए भाई साहब, अब मैं नहीं बता सकता कि आगे क्या होगा, क्योंकि मैं इसमें invest नहीं करूंगा। मेरे वही जो अपने दो ढाई डॉलर पड़े हुए हैं वो पड़े हुए मिल जाएगा तो ठीक है, नहीं मिलेगा कोई बात नहीं, चला जाएगा, चला जाएगा। तो साहब baby doge sorry lovely inu में जो भी invest करना चाहते हैं प्लीज़ अपनी थोड़ी research और वो भी बहुत अच्छी तरह करना, आंख बंद करके ज़्यादा पैसा मत लगा देना। देखिए market है अप डाउन ट्रेंड में वैसे ही चल रहा है, बीटीसी आपका देखिए नीचे गिरने लगा है, फेड के रेट जल्दी आने वाले हैं। बाकी आप खुद समझदार हैं कि कौन से कॉइन में ज़्यादा पैसा लगाना चाहिए और कौन से में केवल प्रैक्टिकल करना चाहिए। अब आप खुद समझदार हैं, आप खुद देखिए क्या करना है। नमस्कार।